श्री रामदास जी के, स्वामी रामदास जी के पास शिवाजी गए, शिवाजी के गुरुदेव हैं। तो उनका भगवान मुझे स्वीकार करो, मैं शिष्य बनना चाहता हूँ।
राधे राधे। फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस भागवत कथा में पूज्य श्री premanandjimaharaj ने गुरु निष्ठा के बारे में वर्णन किया है। गुरु निष्ठा कैसी होनी चाहिए। तो आइए हम लोग भागवत कथा को सुनते हैं और देखते हैं कि गुरु निष्ठा कैसी होनी चाहिए।
देखता है उधर वही दिखाई देता है, अखंड मंडलाकारम व्याप्तम चराचरम। पर गुरु निष्ठा बहुत दुर्लभ वस्तु है। अमीर खुसरो जी गुरुनिष्ठ महापुरुष थे, तो वो हीरो का, जवाहर का व्यापार करते थे, बहुत बड़े व्यापारी थे। तो एक दिन उनकी गुरु निष्ठा देखिए, एक गरीब आदमी की बेटी का ब्याह का जो सांझ सौंझ रुपया पैसा वो था नहीं, तो सुना कि बाबा सिद्ध फकीर आए हुए हैं, तो उनके चरणों में गए, प्रणाम किया, बाबा बेटी का ब्याह कुछ व्यवस्था होता है, लोगों की भावनाएँ होती हैं कि दो प्रकार से, या तो अपनी सिद्धि के चमत्कार से कुछ ऐसा कर दें, या उनके पास भगत आते हैं चार से दिला दें, कोई ना कोई ऐसी भावना। तो उनका परसों आना ऐसे टाल दिया, फिर परसों आना, फिर वो आए, बोले बाबा आप कई बार परसों परसों कह चुके हैं, बेटी का ब्याह नजदीक आ रहा है, बेटी का ब्याह तो पास तो कुछ था नहीं, तो मेरी पादुका ले जा, लकड़ी की पादुका। अब सिद्ध संत है ही, उनकी भावना थी पक्की, पर उनका पादुका से क्या होना, मुझे तो रुपया चाहिए था, पर संत ने कहा है तो पादुका भाव तो था ही, सर पे रख ली और जा रहे थे। तो जैसे अपने को इत्र की खुशबू आती है, ऐसे अमीर खुसरो जी को खुशबू आई, मेरे आका की, मेरे गुरुदेव की कोई वस्तु है आसपास, मेरे गुरुदेव की कोई वस्तु है आसपास। और बावरे से एकदम हर व्यक्ति की तरफ देखने लगे, तो खुला पादुका सर पे रख नजदीक गए, आप कहां से आ रहे हो? बोले संत के पास से आए। गुरुदेव के पास से? ये पादुका गुरुदेव की? हाँ हाँ। तुमको कैसे पादुका मिली? पूरी घटना बताई। बोले मुझे देव के गुरुदेव की पादुका। बोले सही पूछो तो हमको इन पादुका से कुछ मतलब नहीं, हमें बेटी का ब्याह करना है। बोले त्यारा ऊंटों में रत्न और जवाहरात लदा हुआ है, आप इसको ले जाओ, पादुका मुझे दे दो। पादुका ली और नाचते हुए गए। बोले गुरुदेव पादुका ले आया। बोले कितने में? बोले त्यारा ऊंट। बोले सस्ता सस्ता सौदा किया, चलो ठीक है आओ रख दो पादुका। ये है गुरु भक्ति। गुरु की पादुका की गंध आई, मेरे गुरुदेव की वस्तु है कोई। भला सोचो कितनी निष्ठा, लकड़ी की पादुका गुरुदेव की आपस करने के लिए त्यारा ऊंटों में लदा हुआ रत्न हीरा, अरे नहीं, तो ऐसे मानते हैं गुरु को साक्षात परब्रह्म। हुक्म पे प्राण त्यागने की, हुक्म पे सर्वस्व तो फिर गुरु साक्षात परब्रह्म। अभी बात करना अले ए, समर्थ गुरु श्री रामदास जी के स्वामी रामदास जी के पास शिवाजी गए शिवाजी के गुरुदेव हैं। तो उनका भगवान मुझे स्वीकार करो मैं शिष्य बनना चाहता हूँ। बहुत पेट में दर्द हो रहा है तुमसे बताया नहीं दीक्षा की बात तो बाद में करना बहुत पेट में दर्द हो रहा है। तो उनका अभी राजवैद्य बुलवाते हैं शिवाजी ने कहा। राज वैद्य से नहीं। हमें कई बार ऐसा दर्द जब उठा है तो हमने सिंगनी का दूध पिया है तो खत्म। तो आप सिंगनी का दूध ले आओ। सिंगनी कोई कामधेनु गाय है क्या कि उसको ऐसे? तो कोई अस्त्र नहीं, कोई शस्त्र नहीं, कोई अंग रक्षक नहीं। और देखो, सिंगनी का दूध साधारण पात्र में नहीं टिकता, स्वर्ण पात्र में। एक स्वर्ण का पात्र भर साथ होना चाहिए, कोई साथ नहीं।
वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को एक लाइक और प्यारा सा कमेंट में राधे राधे ज़रूर कर देना।
समझ रहे हो? मौत के मुख में डालना।
तो चलिए वीडियो को हम लोग और आगे देखते हैं।
उन्हें विश्वास था मेरे गुरुदेव साक्षात परब्रह्म है, आदेश का पालन करना। अभी दीक्षा नहीं दी थी। जंगल में ढूंढा तो देखा छोटे छोटे सावक जो है खेल रहे हैं तो समझ दूध देने वाली सिंगनी है, क्योंकि जो माँ बन चुकी वही तो दूध देगी। सिंगनी ने जो ही देखा किसी पुरुष को मारी दहाड़। कदम पीछे ने उनका गुरुदेव की औषधि के लिए दुग्ध लेने आया हूँ, आप चाहो तो मुझे खा सकते हो और आप चाहो कृपा करके। अब कोई गाय थोड़ी कि सीधी सादी ऐसे बैठ जाएगी। जे भी छलांग मारी तो बीच में समर्थ गुरु स्वामी रामदास जी। सिंगनी को ऐसे अपने तपोबल से शांत किया, बोले बेटा पेट ठीक हो गया, आओ मतलब प्राण समर्पित। और कहा दीक्षा दे दो, बोले किसी दिन। फिर एक दिन राज दरबार में गए झोली लेकर, कहा भिक्षाम दे। अब गुरुदेव आए हैं तो गुरुदेव को भिक्षा। नीचे उतरे, पूरा राजपाट सब वैभव कागज़ में लिख के और अपने सहित दस्तखत करके डाल दिया कि प्रभु ये सब आपकी वस्तु है, मैं भिक्षा क्या दूँ? तो बोले ठीक है, आज से राजा मैं और धर्म पूर्वक सेवक बनकर प्रजा की सेवा कर, अब दीक्षा दे दूँगा, क्योंकि धन समर्पित, प्राण तन समर्पित, अब दीक्षा का अधिकारी। उन्होंने माना गुरु साक्षात परब्रह्म। सिंगनी के सामने प्राण देने के लिए चले गए, हिचके नहीं, संपूर्ण राजपाट लिख करके झोली में डाल। तो तन मन प्राण समर्पित भाव तभी होंगे जब परब्रह्म भाव होगा। मनुष्य भाव में या संत भाव में थोड़ी श्रद्धा हो सकती है, लेकिन ये बात नहीं आएगी कि तन मन प्राण समर्पित। और अगर गुरु में साक्षात परब्रह्म भाव आ जाए तो फिर और कौन से भगवान के दर्शन करने हैं? ध्यान मूलम गुरु मूर्ति, पूजा मूलम गुरु पदम, मंत्र मूलम गुरु वाक्यम, मोक्ष मूलम गुरु कृपा। और गुरु में ही नहीं, सबके हृदय में भगवान बैठे हुए हैं। समझ पा रहे हैं आप?
जी गुरु।
ये रही आज की भगवत कथा, जिसमें पता चला कि हमारी गुरु निष्ठा कैसी होनी चाहिए। हमारी गुरु निष्ठा जितनी दृढ़ होगी, उतनी हमें भगवत मार्ग में प्राप्ति होगी। तो हमें जितना हो सके अपनी गुरु निष्ठा को दृढ़ बनाना है। तो आज की भगवत कथा में हमें ये जाना। मिलते हैं फिर से कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।